हेलो एवरिबडी तुदे अवर टॉपिक बाइनोमियल थ्यूरम मैथेमेटिक लेक्ट्टर एंड मास्टर केटर मैं अधिसलीबस दा पार्ट है जो इनी विच इस लेक्ट्टर विच पूरेच आपा बाइनोमियल थ्यूरम पूरा टॉपिक कम्प्लीट करांगे जो भी बाइनोमियल थ्यूरम ना लेटेट कोश्चेन आए है पूरा टॉपिक चेड़ा है ओपा एक सिक्वेंस कम्प्लीट करांगे देखो सिक्वेंस की रहागी अपनी पहला आपा इंट्रोडेक्शन देखांगे फिर पॉस्कोल ट्राइंगल देन आपा टर्म्स पर है पढ़ांगे अपनु पता है मोस्टली जड़िया एक्जाइम विच जर्नल टर्म इंडिपेंड टर्म मिडल टर्म ग्रेटस टर्म नं टर्म में अन इस इवन और ओड टर्म फ्री फ्रम रेडिकल साइन टर्म में एन एस नेक्टिव इंडिजन ठीक है इनन बारे आपनों पूछले आजांदा है जा आपने को बाइनोमियल कॉफीजेंट ओंधा साम पूछले आजांदा यह सारी अपा एक सिक्वेंस कंप्लीट करांगे ंलाउस आपकी करांगे mcq करांगे जेक्वे दे इस बैनोमर धे में धूरम ना लिटेड होंगे ळहां प्लावा इला ऑपकी करांगेि इंडोडection देखो, binomial theorem किया है, यह binomial expansion दा पार्ट है, binomial expansion क्यों दिया है, is a way of expanding the same bracket very quickly, whatever power it is raised to, देखो, आपने कोल एक bracket दित्ती है, इंदी power दित्ती है, इन्नों आप expand के में कार साथ दिया है, देखो, यह simple आपने कोल फार्मल लांदा, ठीक है, तो आप आप इन्नों expand कार दिया है, य binomial लां मीनिंग किया है, कि इन्दे विच टू टर्मस ही आपका complete कार दिया है, चीक है, उस तर आपने कोल थी टर्मस ही हो सरी है, फोर वी हो सरी है, बाट बाइनों जेदो आपने देखता जान दा था, ओंदे विच क्यों निया है, टू टर्मस हो निया है, जिन्ने आपका expand करना है, तो इस टॉपी के आपने विल्टी चे भी आपा देख दी है, उन्दे चे भी आपनों ओन दा है कि कोई भी आपा event देखना है, कि इन्दी वरी हैपन उन्दा था, उन्दे विच आपकी है, इन्दा यूस कार दिया, आपका next course जीडिया, एक्जेंपल करांगे, जि इसे ज़रा मेरिटोरियस एक्जाम आया थी उन्दे वेच जड़ा है इंदे ना लेटर साम पोछले आ जान दा देखो है बहुत सिंपल है बाट इंदे ना जड़ा एक्जामीनर है आपनों पता नहीं लादा भी उन्हें केड़े टॉपिक जो कोई भी क्वेश्चन पोछले ना देखो इन्दे वेच की है कि हरे एक जड़ी है डाइग्रम तो तो अनुक्लियर हुंदा प्या है कि ट्रेंगल है यह बाउंडर बाई वान वन आ रहे है ना ठीक है तो फिर वान ते वान अपने कोल की आजन्द है टू एदरो वान प्लस टू की इन्दा थी टू प्लस 1 3 ठीक है तो वान साइड़ाट थी करते हैं बाउंड वान प्लस ट्री के आला है 4 3 प्लस 3 6 3 प्लस 1 4 4 प्लस 1 5 4 6 10 6 प्लस 4 10 4 प्लस 1 की आगया 5 फाई है ना प्लस देखो कि में है पतां तहां देखो इन्दी कोफिशेंट कीया है है इन्दा कोफिशेंट??? your नंदा कोफिशेंट n या क्या अ मुझान के कारना है यहां ? शली घंज धांगि काषण है नंदे कोफिशेंट यह क्या ? यहां में फाले कोफषेंट करों गेo इन्हों आप गे इभी एक्सपैंड कर साथें बट आपनू किया मीन इन चीहां के लिएर होने चाहिए कि अगे एक्सपैंड होगी देखो 1 प्लस 5 किया जेगा 6 आजेगा 5 प्लस 10 किया जेगा 15 आजेगा ठीक है इन्हें आ लेटर साम देखो कि आयाजी इन्हा पॉसकल ट्रैं क्यों दिया लाइन दिया तो ओना क्या कि हर एक जड़ी लाइन है तो ओर ये इच रो जड़ी है बाउंडर बाई वान ठीक है इन अंसर आपने को किसी वान देखो ए आपने को लेक्चर केडर मेरिटोरियस ता जो एक्जैम हो यासी उन्दी वेचे जड़ाया है क्वेस्चन आज़ी आ गया है नेक्स्ट बाढ़ांगे टर्मस पाद पढ़ांगे ता बन बाए वर और एक टर्म् पढ़ांगे पहलना आप सकतो पढ़ांगे जर्णल तर्म इनो एक्स पैंशेन एक्स प्लस वाईडि पावर एन उत्ति आपने को जड़न टर्म के वेगी टी ऑर प्ल लिए फिफ्ट टर्म इट मींस आपका टी फाइफ फाइड करना तो आपके इनुँँ टी 4 प्लस 1 लिखता हैं यह आपका फार्मला यूस करांगे इत्थे आपने कोल एंड किया है 6 दितना पावर 6C आपने कोल इत्थे किया गया 4 आर्दी जगा ते फोर आना इत्थे फोर फ ता एंड माइनस आर 6 माइनस 4 एंड नेक्स्ट आपने कोल किया है X दि पावर आर आर आपने कोल किया है 4 है तो इन्हों आपका सॉल्व करांगे आपने कोल किया आजेगा इन्हों आपका 62 भी लेक्सागे दिया X दि पावर 4 इस इक्वल टू आपका लेक्सागे 6 मल्टिप्लाइ 5 अपाउं 2 X दि पावर 4 इन्हों कैंसल करोगे तो क्या रेगा 3 ता 15 X दि पावर 4 जेड़ा हो आपने कोल किया आजेगी 5 टर्म आजेगी इचीज नोट करनी है कि जदो आपने फिफ्ट टर्म पुच्छ आएके T R प्लस 1 ठीक है जे अपने फिफ्ट टर्म पुच्छ यह ता R जेड़ी हो अपने कोल किया आएगी 4E आएगी नेक्स्ट आपका करेंगी इंड़ेंड़ टर्म इंड़ेंड़ टर्म चे जड़ी है फार्मली है वह अपने कोल आवाले है जिवी होना आपने कोल देटता है जांदा A X दी पावर P उपॉन C प्लस B D X दी पावर Q दी पावर हो पावर किया अपने दिफ्ट दिफ्ट अपने कोल आपने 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 कोल आपन 3 दी होल पावदी दिएत 10 पहले आहार फाइड़ करना आर आपने कोल की ने पोफ पर पोफ फलस पूर। होने तो तो दिसे कंप्यर क है कर साथ दियो पी आपने पोफ लकी । अ भाव दी जरहते हैं लिखांगा ने खाने पर आप फने पावन्ज स की थे obviously जी क्या जेगा 2 प्लस 3 अपने को लिथे किया गया 20.5 कैंसल करोगे ता आर आपने को ल किया गया 4 उन्हों देखो आर आपने को 4 आ गया इट मींस आपा टर्म के डिफाइंड करनी हो ना कि ना इन्डेपेंडड टर्म आपने कोल की होएगी t5 ताही आपने लिखांगी ना t4 प्लस 1 ठीक है आर आपने कोल 4 है ना ताहीने प्लस 1 लिखांगे कैसा पूँक्छिए थे आपने कोले कियी आएग्या 5 इंडेपएंडडेत तर्म आयेगी वो तो सी T5 ता पार जनरल टर्म ची फाइंड करनी सिखिए है आपने को लेंड किया 10 C4 आजेगा ठीक है ता आपने को फर्स्ट किया है इंदा कोफिशेंट 3 है 3 पावर किया आजेगी 10 माइनस 4 6 आजेगी एथे आपने को ल किया माइनस 1 अपॉन 2 कोफिशेंट लेलांगे आपने आदे ता एथे क्या आजेगा आर इनों सॉल्व करोगे ता आपने को लेंड अंसर आजेगा आपनु यह निसे ता भी केड़ी टर्म फाइंड करनी आपा इंडपेंड टर्म फाइंड करनी सी कि जिंदे वेच एकस ना आवे ठीक है ता एस टर्म वेच आपने को लेक्स नहीं आएगा क्योंकि एथे एकस दी पावर ची आपका करांगे एस टर्म वेच फिफ्त च ता इतने को लेक्स दो कावर चिक है ठीक है अगुएघ फटिक है मल्टिपलाइ एथे अपने को लेक्स दो लेक्स दो आपका काउंट करांगे फिता उत्स दो किया इंड़रे एखाल चाहिए अंगोड़ी आपने को लेका-इकस दोसे असे आट दो निसे यॉन क्यों क्यों का деньги ठीक यह अपने को जडिया है टर्म जडी इंदेपेंडेंडे ड़ो एक्स आजेगी त्वर्स हुप जुल था अनुग आर करना चाहिए न ही की आर किमें करना है आर फाइंड करना दा सिंपल फार्मला कि यह एंड पी पॉंड प्लस क्यों इंड एक होर मेथड हुंद है कि जीड़ आपका जीरो दीकोल जेड़ा कंपेर कर लें निया तर्मनों तो थोड़ा लॉंग मेथड हो जान दा इसलिए आपका याल राख सादे आर इस इकोल इल्यांत फोर ट्वन्टी ट्वन्टी वाननों मेरिटोरियस लेक्ष्टर दा एक्जामो यासी उन्दे वेच पुच्छा क्या सी कोश्चन तुसी देख साद्यों कोश्चन पे पर वेच एक कोश्चन आया दा टर्म इंडपेंडड ओफ एक्स इंड एक्सपेंशन आप आपने कोश्चन पुच्छी तुसे पुच्छे सी इंडपेंडड तर्म इली आप पहला की फाइंड करना है आर आर आप पांपीछे करके कियान नदा अपने पोण ट्यू प्लस क्यों एंदा शोर्ट फार्मलेल है ठीक है यंदा अपने कोश्च यह सिक्स है पी अपने और धार किया 1 अपान अपने को पीज़र में पहले है यहाँ आपने मेंको पीज़र है को च्प्सरेम क्या आपने कोला व्यस्त तो ऑपेशन पीज हैं से अपर अपने को लिख दो इस आर अपने कोल 2 है फिर आपकोफिशेंट ले देया है अंदा ओ आपने कोल किया है गी 6-2 n-r हुँदा तो फिर किया है कोफिशेंट ओफ दिस वन ओ कि आपने कोल आजेगा पावर r तो 6 multiply 5 upon 3 multiply 2 multiply 1 इन्नों अपको खोल दिया न तो ए आपने कोल किया आजेगा वन नी आजेगा वांदी पावर जो भी करोगे इन्नों कैंसल करोगे तो 3 इक्वल टू 15 जेड़ा ओप्शेंट अपने कोल A सी ओ बिल्कुल करेक्ट सी Meritorious Lecturer जेड़ा 11 आप्राल नो होया 2021 नो ठीक है उन्दे वेच ए कोश्चन आया सी ता उन्दे जेड़ी A option 15 सी ओ बिल्कुल करेक्ट अन्सा सी A सी अपने कोल इंडिपेंड़ टर्म कारली आपपा जर्नल टर्म कारली थर्ड आपने कोल है middle term Middle term देखो इन्दे वेच आपने कोल N देखना है कि even N चा ओड है जेकर अपने कोल N इंड है then there is one middle term ठीक है अपने कोल सिर्फ एक middle term होएगी जमें आपने कोल A expansion रित्ती जांदी है ना तो इन्दी पावर की रित्ती है N जे था यह वाली N आपने कोल इंड है देन वन middle term आएगी ओकी होएगी N प्लस 2 अपॉन टूथ टर्म जड़ी होएगी ओं middle term होएगी जे आपने कोल N ओड आजांदी है ता तुसरी याल रखने है टू middle term आणगे एक अपने कोल N प्लस 1 अपॉन टू आएगी ता दूसरी आपने कोल N प्लस 3 अपॉन टू आएग 20 की है तुसरी किदि है ता अपने कोल vors टरम केी आएगी जैंडी मिड़ल टर्म होएगी ओक आपने कोल आजेगी N फ्लस 2 अपॉनटू टू जानि के 20 फ्लससी पॉन ठूब्न पॉन टू ठूसल करोंगे ता 11 आजेगा जली के जैडिक टरम अपने कोल अपने कोल मिड़ल टर तर्म आपने कोल किया जेगी 11th टर्म एस फर्मलेच आप पहला फिल करके देखांगे भी केड़ी टर्म मिटल टर्म है क्लियर है जी ओड आ गया एथे आपने कोल N20 जी इमन आया जी न तर जी आपने कोल और आ जांदा फिर टू मिडल टर्म सोनिया जी नेक्स्ट उसी फाइंड कार सागते हो 20 NCR आर अपने कोल किया है 10 ठीक है 2 बाइ 3 दी पावर 20 माइनस 10 एन माइनस अरूंद न ते क्या जेगा 10 माइनस 3 ओपॉन 2 दी पावर 10 क्लियर है इन्हों आपपा सॉलो कर लांगे उस तो नेक्स्ट एक्जेंपल दा मिडल टर्म दे एक जाया है जो 11 आप्राइल नों होया सी 2021 नों ओंदी वेचाया होया देखो एथी आपने कोल 10 किया है इंवन है ना ता आपमा जड़ो इंवन हुंद है ता आपने कोल मिडल टर्म क्यों दिया है एन प्लस 2 ओपाउन 2 ता 10 प्लस 2 कि आएगा 12 ओपाउन 2 इन्हों कंस्ट कर एन आपने कोल किया 10 आर आपने कोल किया 5 तो नेक्स्ट कोफिशेंट एथे वान नी रहेगा वान दा एथे वान नी रहेगा कोफिशेंट ता आइन नों जड़ा तुसी 10C5 नों अगे खोल के आपका सॉल्व कर सकते हैं क्लियर है मिडल टर्म चिक नफ्यूज दी हो ना सिर होएगी n plus 1 upon 2, सेकेंड हो एगी n plus 3 upon 2, एक कोश्यन आपने को पुछ लिए ऐन ग्रेटस टर्म था ठीक है ग्रेटस टर्म चे देखो कियो इंदा है आपका फिला टी आर फ्लस 1 आपकी फाइंड कार दियूं थी आर प्लस 1 अपकुंद टी आर इंन्हों अपकी कार दियूं ग्रेटर देन वंन नेक्स्ट पर सेश जेड़ा आपना हुज तरहिए चालू हो जंते है बाटेश आपके कादरह जेड़ा आर उणडीक इकंप्रस ओंडी लेनएسب हो औरी यहें यंक्लोर यहां तरहिएल्टेश चैनलेहर टो इतीजरह abordें आपनेक Après इंटीजरह शाय ग्रेटस टर्मों गियाक टोनार मैंनिट्यूड सेम होएगा ज़ेडि टूस है की ओन ग्रेटस टर्मों गिया जी आपने कोल M not an integer इंट्रेटल पार्ट जेड़ा होएगा म दा उन्हों आपकी लेखलांगे के प्लस वांत तो जड़ी टर्म है वह अपने कोल क्यों होएगी ग्रेटस टर्म होएगी देखो अपने कोल आ जांदा है 3 यह अपने कोल एक इंटीजर आ गया ना देन जेड़ा है अपने कोल एम 3 & 4 इनना दोनन स्वाल्व करोगे ता इनना जेड़ा मैनिट्यूड होएगा तो एड़ी एक ग्रेटस टर्म बांजेगी अधर्वाइस की होएगा जे एम इंटीजर नहीं है जाने कि अपने कोल एम किया 3.1 दे जिकता है एक इंटीजर वैल्यू नहीं है ना तो देन जेड़ा इंटीजर पार्ट होएगा इंदा उन्हों आपके लेख लांगे के प्लस वां जिवी हुन 3 है 3 अपके लेख लांगे 3 प्लस 1 जाने कि 4 टर्म जड़ी हो आपने कोल किया तर्म इंड एगस पैन्शन मैं अपने कोल एक उतलता वांपाँन फाइव तो दुसरा की करना है कि म तु principles यादरा कंलों अपन कि करना तुए अपने कोल N दितता है अपने कोल X उंदा है आपने कोल Y उन्दा है ता X आपने कोल 3 एड़िय वैल्यू आपने कोल की दितती है माइनस ओफ 5X X प्लास आपाइन वेस्त लेख दे ना X प्लास A D पावर छीक है N clear है तो N आपनेकोल 11 आगया X आपनेकोल 3 आगया तो A आपनेकोल किया माइनस 5X ता इंडे वेचे चेटा X दी वैल्यू आपनेकोल 1 अपनेकोल 5 है एथे फिल कादो ता A V-A-P-1 अपनेकोल A value है यह X दी वी N तो आपनेकोल M हुपाइन फाइन प्लास ओटν कर लांगे M अपनेकोल किया है N 11 X पाउं Ed 3-1 मौट रखेंगा 12 ता 24 12 पॉन 4 आजेगा कैंसल करो गेता है 3 जेड़ आओ आपने कोल M धी वैल्यू आगी तो उन्हाने आपने ग्रेटस टर्म पुछी है ना इन्दे चे ग्रेटस टर्म आपने कोल की होगी T3 आण T4 बट इन्ना दा मैग्निटूड जेड़ आओ दोना दा इकोल होगा आपने के टर यह याद रखना है बहुत सारी बच्चे इन्देश कंफ्यूज हो जान दिया ड्रेक्टे इन्नों आर फिल का दिन दिया आपने कोले जड़ी जर्नल टर्म हो आपने पहला रिड़ाउड कीती है क्योंकि इन्दिया आर प्लस वन आर अपने कोल की आएगा टू आएगा तो आपने कोल की आजेगा चू आजेगा आर क्लियर है अगे तो तुस्य सॉलो कार लोगे तो आप में एम फाइंड आउट करनी सिखनी है एम दा फार्मला तुस्य याद रखना है कि उन्दा एंड प्लस वन अपॉन पॉन प्लस मोड ओफ एक्स अपॉन एग एथो अपा ग्र इसजेंपल है फाइंड ग्रितास टर्म इननक्न सेख गुण्द किएंड टी पाइंड प 55 अपने कोम बाइंड एधिक आप लौत एग्स अप्लस वन अपॉन मोड ओफ एकस अपॉन एठक प्लस वनहां एट स्स्य याउरिद न डिटिगे तैंड निंड नhावन प्लस करांगे 1 upon 2 upon 3 करांगे तो 3 upon कि आजएगा 2 है इन्हों करोंगे 11 multiply 2 upon कि आजएगा 5 22 upon 5 आजएगा तो 4.4 आ गया यह अपने कोल की है इंटीजर वैल्यू नहीं है ना नौट बिलॉंस टू इंटीजर वैल्यू ना आवे ता आपकी किता है कि मुझे दों एक इंटीजर वैल्यू नहीं है तो आपकी करना जड़ा होंदा इंटीजर पार्ट दितता है जमी होने थे 4 दितता है तो उन्डू की कार लाएना प्लस वन कार लाएना यह अपने कोल की आगया के ता आपकी करना है के प्लस वन तो ओ आपने की आजेगी ग्रेटस टर्म तो आपने कोल ग्रेटस टर्म केड़ी आजेगी ग्रेटस टर्म आपने कोल आजेगी 4 प्लस वन्थ टर्म जड़ी होएगी वो आपने कोल ग्रेटस टर्म होएगी ता फिफ्थ टर्म आजेगी क्लियर है जित्थे की आपने कोल एन ची आर आपने कोल 4 आजेगा तो एक्स दी पावर की आजेगा 4 आजेगा क्योंकि एथे आ निकलवान नहीं है ना एक्स ते पावर किया गया फोर इन्हों सॉल्व करोगे टैन नों फोर टाइम ओपन कार देख कियाएगा टू टैन टू अपॉन 3D पावर 4 इन्हों सॉल्व करने अपना अंसर आजेगा क्लियर में तुस्य पहलना की फाइंड करना एम फाइंड करना है जो तो तुन एम फाइंड आउट करना आगया दैन दो कंडिशन हो जाए दिया है जानता एम एक इंटीजर वैल्यू होएगी जेता इंटीजर है दैन आपने कोल किया है इंडिया भी बहुत सारी कंडिशन दिया तो यह तुसी शेज़ेट है अपने कोल पॉइंट्स रित्ती है यह नहीं तुसी रीड आउट कार लो देखो किया है इफ एन इस पॉस्टिव इंटीजर दैन नमबर अफ टर्मिन बाइनोमियल एक्सपैंशन इ या अनल्पलस फ्प्लस फावर अटा दिया है यह तुसी याद रखने है इनदे वेच नंबर अफ टर्म इंटिवेच नमबर अफ ध़िपावर n आख सिपावर वो आपने कोल की इंदिया n plus 1 upon 2 equal to की इंदिया number of term with negative sign second ची भी आपने कोल number of terms with negative sign भी n plus 1 upon 2 आई है ना तो एमें इंदि वेचे भी आपने कोल जडिया number of terms है वो n plus 1 upon 2 यहां दिया जी हुन आपने कोल एथी आपा positive कोई teaser कीता है जी आपने कोल n एक rational number है which is not a whole number नहीं दित्ता then number of terms in expansion क्यों गया infinite हों गया यह आपने कोल mcq simple बाणके भी आ सकता है कि if n is ration number then number of terms in expansion तो ओक्यों हों गया infinite आपा इंदिया number of term देखो एथी minus sign सी जी एथी plus sign आजानदा है then क्यों एगा n plus 1 minus n plus 1 upon 2 जेडिया total terms आपने कोल आएं उन्दी विच्चों जेडिया आपने कोल एवालिया terms आएं वो minus का देरिया if n is odd j odd है then इन दोना नहीं both have same number of terms दोना नहीं जेडिया terms है वो क्या आणगिया same आणगिया equal to क्या आणगिया n plus 1 upon 2 आणगिया clear है यह आपने कोल आपने कोल आपने कोल n even है then आपने कोल number of terms जडिया हूँ डिफरेंट आणगिया यह थे plus sign आजान दा ता number of terms क्यों आणगर n plus 2 upon 2 तो आपने कोल आएथे minus sign आजानदा ता फिर आपने कोल number of terms क्यों आणगर n upon 2 clear है एक होगा n upon 2 तो आपने कोल क्यों आणगर n plus 2 upon 2 आणगर यह number of terms जे इवन है ता इन जे थे plus a sign है तो फिर n plus 2 upon 2 होन गिया जे थे minus a sign आ जाना तो n upon 2 होन गिया number of terms इने विच आपने को पोछले आजयना number of terms कि नहीं है ठीक है यह आपने कोछ जेड़ा के ता करेता है एक ते n नहीं है सब्सक्राइब करना है प्लस य प्लस जड प्लस जड डी पावर कोच भी देडिन देए आपने को लगा थी या टेन देश्य अपने नूंबर ओफ टर्म फायंड करनी है यह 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 जूगा प्लस के आज़ेगा त्य माइनस के आज़ेगा वान आज़ेगा नेक्स एकुहा एक्जेम्पल है दह नमबर उफ तर्म इन एक्स्पेंशिन एकश्पेंश्य आप फ्लस ब्लससी टी पावर एंड गरनल मृंग्स टूज यह मृूस है नौनिकोल खीया है आपने को लिए थी यह थी टर्म्स देती है ना आपने को ल एन न न नहीं है तो इत्य आपा इन्हों सुल्व कार सकते हैं अप्लस 3-1 c 3-1 clear रहते हैं इन्हों आपा इस तरह खोल के लिख सकते हैं एन प्लस 2 and प्लस 1 अपाण 2 next है term free from radical science terms चेडियां free from radical science कदों दिया हैं देखो इन्हों आपा किमे solve करना है अपने को लिए एक्जेम्पल दित्ती है how many terms are free from radical science इन्हों पा solve करेका आगे how many terms are free from radical science आपने को लिए सतना कोशिन आएगा तो आपने को आपने को आरेडी एक्सपैंशन दिया एकस दी पावर वान अपाउन थ्री वाइडि पावर वान अपाउन फाइव दिपावर 35 पहलने आपा जर्णल टर्म फाइंड करांगे टी आर प्लस वन ठीक है ता अपने कुल आर आपा नू पता नहीं है की है ठीक है अपने कुल आर लेके चलांगे ओन आपा फ्री करना है कि इंदे चेज़ेडा रैशनल नंबर ना आवे ता रैशनल नंबर कदो नहीं आ सकता देखो 35-5 करोगे 35-5 करोगे 30 upon 3 cancel करोगे ता अपने कुल किया जेगा 10 एथे आधी पावर जड़ी हो रैशनल नंबर नहीं ना बनेगा एथे आधी पावर 5 upon 5 करोगे ता वानना आजेगा जी आप 20 करांगे जा 35 करांगे आपने कुल आर दिया वैल्यू है maximum आपने कुल 35 तक जा सकते हैं क्योंकि आपने कुल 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 आपने कु टलता है तो देन आपने को जड्राइब की होएगी ऊच देख साधियो जड्राइब ऍए जड्राइब आपने को क्यों एगी माउनस बावर और अन फ्लस वन फ्लस टू एन प्लस याइब की आएगी ऐगी आ एक्स्पेंशन जिएुस्ष मॐज़त सबस्ष देन आपने को जीडि़ए नतर्म हाओ शाया करांगी बाइनटी अप्सिपेंशन ठीक है पहला देखो binomial expansion आपा पिछे पड़िया कि इंदा इस पॉस्टीव इंटीजर एंड एकस एंड वाई यार एंड रियल लंबर दैन एकस प्लस वाइन वापपा इस तरह कोल के लेख साथ यह एंड सी आर एकसी पावर आर एकसी पावर जेदी है वह आपने कोल कटी जा पर देखता है मैं देखो नंबर ओफ टर्म इंड एकस पैंशन इस मोर दैन दा टर्म इंडेक्स एंड जेड़ा आवला एंड तर्म से एंड तो क्यों दिए जारा हूं दिए तो उसी खोल के लिए जिबहों आपने कोल एकस प्लस वाइडी पावर सिंपल जी एक्जेम्पल ठोल डिएखो एकस प्लस वाईडी पावर टू देता है आप पाणीफू के लिए एकस प्लसटीन ग्राइघ सिह मोड़ा एंड एक्स एन इत्थ है इंडेक्स आपने कोल टू सी बट नंबर ओफ टर्म से आपने कोल किया गिया थ्री आगिया सेकेंड किया थे एक्सपेंशन इस वैलिड ओली वैलिड ओली एक्स नुमेरिकल लेस देन वन जेड़ी आपने कोल एंडी वैल्यू है एक्स जेड़ आपने कोल ठीक है एथे आपने कोल एक्स प्लस वाइड इक्सपेंशन है तो जेड़ा एक्स है उन्दी जेड़ी वैल्यू नुमेरिकल उन लेस देन क्यों जेड़ी है वान पूर अदर्वाइस दा सीरीस बिकम डिवर्जेंट जे आपने कोल वान तो ग्रेटर आपने कोल एथे माइनस आ जान दा दन की उन्द है कि आपने कोल एथे माइनस आ जान दा दन की उन्द है जित्ते वी आपने कोल आएगा ऊंते नाल की आजेगा माइनस आ जागा बाकी एक्सपैंशन देडियों सेम रहाएगा और एथे यह एक्स प्लस वाईरी क्यूब दावार्मला पर नौन था था एक्स पेंशन देडियां तुसी याद रक साधियों क्लियर है नेट्स अपने कोल है बाइनोमियल कॉफिशेंट बाइनोमियल कॉफिशेंट चेपा पढ़ाएंगे इंदे संबारे भी पढ़ाएंगे इंडेक्स पेंशन ओफ प्लस प्लास थे पाउर अपने कोल कि इंदे बाइनोमियल कॉफिशेंट क्लियर है जेडिये कॉफिशेंट हों देया नानों आपके लिए धेया यह उन्देया बाइनोमियल कॉफिशेंट जिदियों ओड आ जांदेया जिमें C1 आगया C3 C5 क्लियर है ओड होगे एक आपने कोल इवन उन्दी है जीरो सी टू सी फोर यह की होगे इवन कोफिशेंट इनना दे सम आपन पोछले हैं जान्दा जेता टोटल सम पुच्छा जावे कि सम ओफ बाइनोमियल कोफिशेंट जाने के सी नौट तो लागके सी वान सी टू सी तू सी सी यथे है आपने कोल कहική आइना न-1 अपॉण 2 ले आपने कोल सम किया है अन्द माइन सी नौट प्लस येधी आपने कोल ट्रम कहाओ ऑफ उड होस्रेंट हैसे याद रखने आपने कोल पुच्छा जान छेंदा है सम ओफ कोफिशेंट को होगा थो बाइन-1 प्लाउस 1 upon 2 n c n upon 2 ये वार्मले तो तो याद रखनी है जिए होना आपने को पुच्छा रहना है sum of coefficient of two terms आपने को देरिखती है जानी है then आपने को simple method आपा x ते plus y d value की या 1 fill कार देनी है आपने को sum की बांजेगा a plus b d power n देखो the coefficient of the terms equal distance from the beginning and the end ये याल रखना है कि n c r is equal to the n c n minus r जेड़े coefficient आपा लेनने है वो starting तो end तो जो दो आपा देख दी है तो वो कि हुंदी है same हुंदी है जो में 1 plus x ती पावर n है तो ओर ना आपा coefficient लवांगे n c r तो n c n minus r लास तो लवांगे starting तो दोने की उनके equal होएगे पावर n minus 1 when n को ये अपने कोल किया पॉजिटिव इंटीजर है coefficient of x ती पावर n minus 1 index pension आपने कोल कईवर expansion इस्टांग दिवी देदें दे है x minus 1 x minus 2 x minus n देन आपा कोशनी करना जेड़िया n वाली है तो इन्हों आपा के लिए हले लेना आपने कोल किया जेगा coefficient of x ती पावर n minus 1 क्लियर है एक सी वीडियो आपने कोल जड़िया है binomial theorem नों लेके है इंदे वेचे कोशिश कीते गई है कि binomial theorem ना लेटर जो भी संबान सकती है तो जो भी वीडियो